नमस्कार दोस्तों हमने हिंदु धरम में ओम शब्द तो कही बार सुना है कही बार उचारण भी क्या है हम कभी भी भगवान का नाम लेते हैं तो उससे पहले ओम का उचारण करते हैं लेकिन ओम शब्द का क्या मैत वहर जानिए इस वीडियो के दोरान कभी कभी हमने देखा है कभी में हम पूजा करते हैं या किसी भगवान का नाम लेते हैं तो उससे पहले हम ओम का उचारण करते हैं ओम का मतलब होता है ब्रहमाड यानि कि पूरे ही ब्रहमाड में सबसे पहले ओम शब्द निकला था इसलिए पूरे ब्रहमाड में ओम को ब्रहमाड के नाम से जाना जाता है कभी भगवान का नाम इसमराण करने से पहले हम ओम शब्द जरूर बोलते हैं पूजा पाठ हो कोई भी चीज हो जब भी हम पूजा पाठ के कारे में चुटते हैं तो उससे पहले हम ओम का उचारण जरूर करते हैं ओम का महत विभी हमारे जीवन में बहुत जाता है ओम सारे गुणों में एक है जब भी हम भगवान के राधना करते हैं या फिर पूजा करते हैं तो उससे पहले सिफ ओम ही बोलते हैं और उसके बाद हमारे जीवा बर भगवान स्वेम ही बराजमान हो जाते हैं ओम शब्द के अंदर फ्रमा, पिश्णु और महिर तीनों को एककत्र जोड़ा जाता है इसलिए यदि आपको अलग अलग भगबान के नाम ना उचारण करना पड़े इसके लिए एक ओम शब्द का उचारण करना सबसे महतोपूर माना जाता है क्योंकि सारे देवी देवता इसी ओम शब्द में बिराजमान होते हैं यदि आपको अधिशक्ति चाहिए या फिर आपको ज्यान चाहिए उसके लिए आप ओम शब्द का ही उचारण करें भगवान का नाम लेने के लिए ओम शब्द काफी रहता है जब भी हम ओम का उचारण करते हैं तो वह 432 हार्च की कमपट पैदा करती है जिसकी वज़ा से हमारे सरीर में जितनी भी कर्मी होती है वह सभी हमारे सरीर से बहार निकल जाती है और हमारे मन को बिलकुँ सांध कर देती है हमारे तनाव को दूर करती है इसलिए यदि आपको तनाव होता है तो आप अपने तनाव को दूर करने के लिए ओम का उचारण जरूर करें आपके मन को शान्ती मिले और आप अपने आपको समझ सकें तो उसके लिए पेकांत में बैट कर ओम का चाप जरूर करें जो आपको मत्य विंदू यानि तीसरी यां कहलाता है उसे आप खोल सकते हैं और अपने आपको समझ सकते हैं आप क्या हैं आप अपने बारे में क्या सोचते हैं और क्या जानना चाते हैं ये आपके ही द्वारा ही पता चलेगा किसी और के द्वारा नहीं तो आप कोशिश करें कि आप ओम का उचारन करते रहें जिससे कि आपको अपने बारे में जादा ग्यान हो तो ये हैं ओम का महत्व, यदि आप अपने बारे में जानना चाहते हैं तो इसके लिए आप ओम का उचारण जरूर करें और मेरी इस वीडियो को लाइक, शेयर और सबस्क्राइब करना ना भूले